हेलो एवरीवन, आज है 27 अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vodafone Idea के बारे में। देखिए ग्यारह रुपए के करीब शेयर ट्रेड कर रहा है, तकरीबन आज डेढ़ परसेंट की तेज़ी है। देखो बाज़ार काफ़ी अच्छे मूड में है आज, काफ़ी बेहतरीन तेज़ी देखने को मिल रही है, चाहे वो निफ्टी में हो या फिर चाहे वो मिड कैप में हो, शानदार तेज़ी है। और ऐसे में यहाँ पर भी तेज़ी देखने को मिल गई, जबकि कल इनके जो क्वार्टर टू के नंबर आए थे वो उतने अच्छे नहीं थे। बातचीत करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए Vodafone Idea तकरीबन तकरीबन ग्यारह रुपये का ये शेयर है, एक परसेंट की तेज़ी आई ज़रूर है। पिछले एक महीने में देखें तो लगातार गिरावट है, बारह रुपये से गिरकर नीचे आया है और एक्चुअली में पिछले एक हफ्ते में कुछ ज़्यादा ही गिरा है। और देखो मैंने पहले भी कहा था कि जो लेवल है ना, ये बारह रुपये का जो लेवल है, इससे पहले भी कई बार ऐसा हुआ है कि ये इस लेवल पे गया, वहाँ से गिरावट देखने को मिली, एक रेजिस्टेंस वहाँ पर बैठा ज़रूर है जो इसको परेशान कर सकता है। और यही वजह थी कि मैंने कहा था कि देखो बारह रुपये का लेवल मुझे अच्छा नहीं लगता है, डिक्लाइन का मैं वेट करना पसंद करूँगा यहाँ पर। और अभी नतीजे भी आए हैं इनके। यहाँ पर अगर हम बात करें पिछले एक साल का भी अगर आप ग्राफ देखो तो बेहतरीन तेज़ी आई और पिछले कुछ टाइम में बहुत बड़ी तेज़ी आई। रीज़न सिंपल थे कि मार्केट ऑलरेडी काफ़ी अच्छी तेज़ी दिखा रहा था, कुछ अच्छी खबरें भी आ रही थी कि शायद गवर्नमेंट की तरफ से कुछ बेनिफिट्स मिल सकते हैं पूरे टेलीकॉम सेक्टर को, और जिसका फ़ायदा इनको मिल रहा था यहाँ पर। और दूसरी तरफ गवर्नमेंट की भी बहुत बड़ी होल्डिंग अब यहाँ पर हो चुकी है, तकरीबन तकरीबन सोलह हज़ार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट का यहाँ पर हो चुका है। वो भैया पैसा इनको गवर्नमेंट को चुकाना था, पैसा थे नहीं तो गवर्नमेंट ने फाइनली इक्विटी एक्सेप्ट करी यहाँ पर। तो सोलह हज़ार करोड़ रुपए इन्होंने इक्विटी के फॉर्म में दिए इनको। और देखिए आगे भी बहुत सारा कर्जा चुकाना बाकी है। अब देखते हैं कि वो पैसा जो है वो इक्विटी में के फॉर्म में दोबारा लिया जाता है या फिर किस तरीके से चुका। देखो फंड रेजिंग की कोशिश कर रहे हैं। अभी भी अभी कुछ महीनों पहले खबर आई थी कि दो हज़ार करोड़ रुपए जो है वो प्रमोटर डालने वाले हैं यहाँ पर। अभी कल परसों खबर आई थी कि आठ हज़ार करोड़ रुपए प्रमोटर यहाँ पर ऐड इन्फ्यूज़ करने वाले। अगेन ये सब उड़ती उड़ती खबरें हैं, रिपोर्ट्स वगैरह है, ठीक है, कोई कंफर्मेशन नहीं है, किसी ने इसके बारे में अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं दी है। तो इसको ध्यान में रखते हुए खरीदारी करने मत बैठ जाइएगा। और जहाँ तक बात करें पिछले पाँच साल का ग्राफ अगर आप देखो तो जब भी ये गया है ना बारह तेरह की रेंज में गिरावट आई है। इस बार भी ऐसा ही कुछ हुआ, बारह की रेंज में क्या गिरावट आ गई। और नतीजे को लेकर अगर हम बात करें तो भैया रेवेन्यू में कोई ग्रोथ नहीं है, लेकिन नुकसान ज़्यादा हो गया। इनका जो लॉस है वो आठ हज़ार सात सौ चालीस करोड़ के आसपास चला गया, क्योंकि काफ़ी बड़ा लॉस है ये। और रेवेन्यू इस बार रहे दस हज़ार सात सौ सोलह करोड़ के, जो देखा जाए तो भैया दस हज़ार छः सौ चौदह करोड़ तो इससे पहले ही थे पिछले साल इसी क्वार्टर में। तो रेवेन्यू में जंप नहीं है, लेकिन नुकसान ज़्यादा हो गया यहाँ पर। पिछले साल अगर आप देखोगे तो सात हज़ार छः सौ करोड़ के आसपास का लॉस था। हालांकि कंपनी का लॉस ही हो रहा है हर क्वार्टर में, इस बार लॉस आठ हज़ार सात सौ चालीस करोड़ हो गया।
तो बढ़ गया ये। रेवेन्यू देखें तो भैया मिनिमम ग्रोथ है रेवेन्यू में, कोई उतना बड़ा ग्रोथ यहाँ पर देखने को नहीं मिला है। एक चीज़ यहाँ पर ये है जो कि अच्छी बात है कि इनका जो आरपूज है वो धीरे धीरे इम्प्रूव हो रहा है, ठीक है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर आप देखोगे तो पिछले क्वार्टर में ये वन थर्टी नाइन रुपीज़ था इनका आरपूज, जो अभी बढ़ के वन फोर्टी टू रुपीज़ पे चला गया है। पिछले साल ये आरपूज वन थर्टी वन रुपीज़ के था, तो मतलब धीरे धीरे जो आरपूज मतलब एनुअल रेवेन्यू पर यूज़र, ठीक है, वो जो है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है, सॉरी एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र, तो वो यहाँ पर मंथली जो आरपूज है वो इनका धीरे धीरे बढ़ बढ़ रहा है। लेकिन फिर भी अपने जो कंपटीटर्स है ना, जियो और एयरटेल, इनके मुकाबले अभी भी इनका जो आरपूज है वो कम है, वो कम है। ये इनको बढ़ाने पड़ेंगे। मतलब कि भैया जो लोग पैसा ज़्यादा स्पेंड करते हैं वो वोडाफोन का नेटवर्क यूज़ नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर डेट है, डेट बहुत ज़्यादा है। आप देखिए टोटल ग्रॉस डेट जो है इनका, जो सितंबर तक अगर हम देखें तो दो लाख बारह हज़ार सात सौ अस्सी करोड़ रुपया है भैया, बहुत ज़्यादा डेट है इनका, डेट है ये। अब यहाँ पर कॉम्प्रोमाइजिंग और डिफर स्पेक्ट्रम पेमेंट ऑब्लिगेशन जो है वो ही एक लाख पैंतीस हज़ार एक सौ तीस करोड़ है। एजीएल लाइबिलिटी सिक्सटी एट थाउजेंड करोड़ है। ये दोनों ही चीज़ भैया इनको परेशान कर रही है। हालांकि due to government and debt from bank and financial institution की अगर हम बात करें तो वो तकरीबन सात हज़ार आठ सौ साठ करोड़ का है। डिबेंचर की बात करें, जो जो कन्वर्टेबल डिबेंचर है वो भी एक हज़ार छः सौ दस करोड़ का है। यहाँ पर अगर आप देखो तो टोटल नेट जो है डेट है वो दो लाख बारह हज़ार छः सौ साठ करोड़ के आसपास का है। और देखा जाए तो इन्होंने अपने डेट को थोड़ा बहुत कम भी किया है, सात हज़ार दो सौ बीस करोड़ रुपए के आसपास का डेट यहाँ पर रिड्यूस हुआ है, क्योंकि इससे पहले जो बैंक्स का था, हालांकि जो चुकाया है डेट वो बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का चुकाया है यहाँ पर, जो पिछले साल तक पंद्रह हज़ार करोड़ के आसपास का था, तो बस उन्हीं का चुकाया है, ठीक है, और बाकी का अभी भी वहीं पर है। एक्सपेक्ट कर रहे हैं गवर्नमेंट से कि भैया कोई हेल्प हमको मिल जाए ताकि ये जो इतना बड़ा अमाउंट है ना स्पेक्ट्रम पेमेंट को लेकर, हालांकि ये जो एजीआर लाइबिलिटीज़ वगैरह, इससे थोड़ी बहुत राहत मिल जाए। हालांकि स्पेक्ट्रम पेमेंट वगैरह भी है, बहुत सारे हैं यहाँ पर। गवर्नमेंट अगर इनको हेल्प कर देगी तो बेहतर चीज़ में आ जाएंगे, अगर नहीं करेगी तो दिक्कत होगी इनको। अगर Vodafone Idea को लेकर अगर हम बात करें जाए तो देखो लार्ज कैप कंपनी है, फिफ्टी टू थाउजेंड करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। करंट एसेट इनकी करंट लाइबिलिटी से भी कम है, नेगेटिव चीज़ है ये। और जहाँ तक बात करें नंबर्स की तो भैया नहीं ग्रोथ है रेवेन्यू में। आप देखो पिछले कुछ क्वार्टर से रेवेन्यू सेम ही है, दस हज़ार छः सौ करोड़, दस हज़ार सात सौ करोड़, दस हज़ार पाँच सौ करोड़, वही है, ग्रोथ नहीं है।
अगर आप प्रॉफिट भी देखोगे तो इस बार तो भैया लॉस बढ़ गया, 8,740 करोड़ हो गया, जो कि इससे पहले 7,800 करोड़ या फिर 7,900 करोड़ के आसपास हुआ करता था, तो बढ़ गया ये लॉस। और ये प्रॉब्लम है इस कंपनी की, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है। देखो अभी ये अगर बात भी करते कि भैया हम 2,000 करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ करेंगे, 3,000 करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ करेंगे, लेकिन भैया क्वार्टरली आप इतना बड़ा लॉस कर रहे हो, तो वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इनकी। हालांकि डेट बहुत ज़्यादा है, अब देखते हैं कि किस तरीके से उनको चुका पाते हैं। जहाँ तक बात करें हम शेयर होल्डिंग की, तो प्रमोटर के पास 50.36% की होल्डिंग है। प्रमोटर यहाँ पर दो लोग हैं, वोडाफोन ग्रुप और आदित्य बिरला ग्रुप। प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है, अच्छी बात है। पब्लिक ने बिकवाली करी है, लगातार पब्लिक यहाँ पर बेच रहा है। 20.14% से घटकर 12.20 पर आ चुके हैं। एफ I S ने थोड़ी सी खरीदारी करी है पिछले क्वार्टर के मुकाबले, 2.29 से बढ़कर 2.46 पर आए हैं। डी I S में अगर आप देखोगे तो ज़्यादातर यहाँ पर आपको क्वांटिटी म्यूचुअल फंड की बहुत बड़ी ऐड हुई यहाँ पर 0.60% से 1.67% म्यूचुअल फंड को भरोसा आ रहा है इनके ऊपर। इंश्योरेंस वाले जहाँ थे वहीं हैं, गवर्नमेंट है यहाँ पर 33.19% की होल्डिंग, ठीक है, तो ये उनके पास है और उम्मीद करेंगे कि भैया चीज़ें बेहतर हो इनके लिए, लेकिन अभी तो नंबर जो है वो उतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र नहीं आ रहे हैं। और अगेन मैं कहूँगा कि देखो मुझे नहीं लगता कि Vodafone Idea बर्बाद हो जाएगी, क्योंकि अब गवर्नमेंट का इंटरेस्ट यहाँ पर है, क्योंकि बहुत सारा जो इन्वेस्टमेंट कह लो या फिर पैसा कह लो वो अब गवर्नमेंट का ही यहाँ पर लग चुका है, 16,000 करोड़ रुपए। और आगे भी देखते हैं कि क्या होगा, लेकिन हाँ बर्बाद नहीं होगी। Vodafone Idea हो गया, ये एयरटेल हो गया, जियो हो गया, ये तीनों कंपनियां रहेगी इस सेक्टर में। और Vodafone Idea हालांकि स्ट्रगल करेगा, क्योंकि प्रॉब्लम यही होगी इनके पास कि इनको जो टेक्नोलॉजिकल अपग्रेड करना होगा उसमें इनको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। जैसे कि एयरटेल और जियो जो है वो फाइव जी रोल आउट कर चुके हैं और बड़े पैमाने पर कर चुके हैं, जबकि Vodafone Idea अभी भी उनसे काफ़ी पीछे है, क्योंकि फाइव जी रोल आउट करने के लिए भैया इक्विपमेंट चाहिए, ठीक है, पैसा चाहिए उन सब के लिए इक्विपमेंट खरीदने के लिए। और जो नोकिया हो गया वो उनको दे भी नहीं रहा था पैसों के बिना, ठीक है। इंडस टावर से को भी इनको बहुत सारा अमाउंट चुकाना है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पर, तो चीज़ें हैं। और इसके लिए टेक्नोलॉजिकल एडवांटेज में थोड़ा सा पीछे चला जाएगा ये, लेकिन धीरे धीरे ये भी चलता रहेगा। और अगर कल को मान लीजिए कि कोई बड़ा इन्वेस्टर आ जाता है, कोई बड़ा प्लेयर आ जाता है, या फिर गवर्नमेंट की तरफ से कोई बड़ी हेल्प मिल जाती है पूरे के पूरे टेलीकॉम सेक्टर को, तो ये एक बहुत बड़ा गेम चेंजर होगा इस कंपनी के लिए भी। लेकिन सब कुछ टिका हुआ है अनसर्टनिटी के ऊपर कि ये होगा तो ये हो जाएगा, ऐसा मिलेगा तो ऐसा हो जाएगा, ये इनके ऊपर बहुत कुछ टिका हुआ है। यही एक सबसे बड़ी दिक्कत है इस कंपनी की। तो मैं यही कहूँगा कि देखो अभी तो वेट एंड वॉच, अगर ख़रीदारी करिए तो बने रहो, लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मेरे हिसाब से अगर आठ रुपये के आसपास ये मिलेगा, आठ नौ रुपये के आसपास, तो वहाँ पर आपकी नज़र होनी चाहिए। अभी मुझे लगता है कि आज बाज़ार काफ़ी अच्छे मूड में था और इसीलिए आज यहाँ पर गिरावट भी नहीं आई है, वरना जिस तरीके के नंबर्स इन्होंने रिप्रेजेंट करे हैं गिरावट तो बनती थी यहाँ पर। तो वीडियो को यहीं पे एंड करो। उससे पहले एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ ट्रेड ब्रेन्स, अगर आप भी उसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा कूपन कोड HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स हैं यहाँ पर, जिनमें से एक है कि जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो क्या खरीद रहे हैं, उनका पूरा पोर्टफोलियो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, वो भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर अपडेट के साथ। ये वही लोग हैं जो शेयर बाजार में बड़ा गेम खेलते हैं, इनके पोर्टफोलियो में आपको स्मॉल कैप मिड कैप भर भर के मिलेंगे। तो देर किस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, कूपन कोड का फायदा उठाना भूलिएगा नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा, पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vodafone Idea के बारे में आप क्या सोचते हैं, जो नंबर्स आए इनके बारे में आप क्या सोचते हैं, जो, जो तेज़ी आई है आज यहाँ पर उसके बारे में आप क्या सोचते हैं, वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.